प्रदूषण का जहर है ये दिल्ली शहर है। जी हाँ, इस शहर की आबो हवा में कैसे प्रदूषण का जहर है, यही दिखाने के लिए हम राजधानी की सबसे शक्तिशाली सड़क यानी राजपथ पर मौजूद है। विजय चौक सामने है, इंडिया गेट सामने है, राष्ट्रपति भवन सामने है, लेकिन यहाँ पर प्रदूषण का जहर और उसका स्तर क्या है ये हम आपको दिखाएंगे एक रियलिटी चेक के जरिए। क्योंकि सुबह सुबह हमारे साथ सचिन पवार जी मौजूद हैं जो कि इंडिया pollution कंट्रोल एसोसिएशन के हैं और उनके हाथ में एक मशीन है। सुबह सवेरे के इस वक्त पर यहाँ पर प्रदूषण का स्तर कितना है सचिन, क्या कह रही है आपकी मशीन?
लेमेंस लैंग्वेज में बोले अभी भी हजार्डियस है और लोधी गार्डन से ज्यादा है। यहाँ पर level 317, 314, so this is hazardous, इससे ज्यादा बुरा कुछ हो ही नहीं सकता।
मतलब हजार्डस मतलब क्या?
जो इंडस्ट्रियल ग्रेड होता है ना, बिल्कुल एक आप एक कोल माइन में है, वहां पर जो डस्ट निकलता है, वहां पर जो प्रोटेक्शन मेजर लिए जाते हैं, वैसा कुछ pollution है अभी दिल्ली में।
कोल माइन यानी जब कोयले के खदान में काम होता है तो मजदूर जिस तरह के प्रदूषण का सामना करते हैं, वैसी परिस्थिति सचिन बता रहे हैं राजधानी की सबसे महत्वपूर्ण सड़क पर। कितना बड़ा खतरा है ये आम आदमी के लिए?
इससे तमाम तरह की बीमारियां, रेस्पिरेटरी और भी बहुत सारी हेल्थ एलिमेंट्स होते हैं, हार्ट प्रेशर, ब्लड के लिए इससे रिलेटेड हैं जो भी एलिमेंट्स हैं या हार्ट से रिलेटेड एलिमेंट्स हैं, उनकी बहुत सारी ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं अगर आप दिल्ली में रहते हैं, इस एयर को ब्रीथ करते हैं।
ये मास्क से मैं बच गई हूँ क्या प्रदूषण से? या ऐसी हवा में आने के लिए क्या पहनना पड़ेगा?
इससे भी बड़े वाले मास्क, जो बेसिकली यहाँ पर तो केमिकल्स भी बहुत हैं, गैसेस भी बहुत हैं एयर में, तो हो सकता है हमें जो केमिकल ग्रेड मास्क होते हैं वॉर्स में यूज किए जाते हैं, उनको यूज करना पड़े।
आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सुबह सवेरे जब आप इस शहर में निकले तो कैसे आप जहर को अपनी सांसों में घोल रहे हैं। हम आपको दिल्ली के अलग अलग हिस्सों की पूरी तस्वीर दिखाते हैं, किस तरह की मुश्किलों का सामना लोग कर रहे हैं वो दिखाते हैं, और पार्क में जाना सेहतमंद है या नहीं वहां भी लिए चलते हैं।
सबसे पहले हम आपको ले चल रहे हैं दिल्ली की सबसे अहम जगह आईटीओ पर। देखते हैं यहाँ हवा में जहर किस कदर घुला हुआ है।
और अब राजधानी में वो चौक जो सबसे ज्यादा ट्रैफिक का सामना करे, जी हाँ, आईटीओ में हम इस वक्त मौजूद हैं और सचिन हमारे साथ हैं। सचिन, अगर आप इधर आ जाइए और हमारे दर्शकों को बताइए कि यहाँ पर आपकी मशीन क्या कह रही है।
अभी जो लेवल आ रहा है 365, this is much much high, और वो भी हजार्डियस रेंज में ही है, कहीं पर भी ऐसा नहीं है। और ये सबसे ज़्यादा अभी जो देख पा रहे हैं हम यहाँ पर रीडिंग 378 गया है हमारे यहाँ पर, मिनिमम 355 है, सो ये काफ़ी ज़्यादा,
वही हजार्डस मतलब बिल्कुल इंडस्ट्रियल pollution, औद्योगिक प्रदूषण की तरह।
बिल्कुल उसी की तरह।
देश के हुक्मरान इस शहर में रहते हैं, हम और आप इस शहर में रहते हैं, लेकिन साथ ही रहता है खतरनाक प्रदूषण।
सुबह सवेरे दिल्ली के लोग अपनी सेहत दुरुस्त करने के लिए पार्कों में निकलते हैं, टहलते हैं, दौड़ते हैं, योगा करते हैं। लेकिन हकीकत क्या है? क्या वाकई इस जहरीली आबोहवा में इनकी सेहत दुरुस्त हो रही है या फिर इनके शरीर में जहर समा रहा है?
दौड़ भाग की जिंदगी से भागने के लिए और एक अच्छी सेहत के लिए दिल्ली वाले सोचते हैं सुबह सवेरे पार्क पहुंच जाइए, बस सेहत बन जाएगी। लेकिन हम जो सच्चाई आपको दिखाएंगे, क्या वो उसे सही ठहराता है? क्या आपकी थ्योरी सही है? सुबह सुबह उठ के ठीक 7 बजे हम पहुंच गए हैं लोधी गार्डन में, ये देखने के लिए कि जो लोग यहाँ वर्जिश के लिए या सुबह सुबह अपनी सेहत बनाने के लिए पहुंचते हैं, वाकई सेहत बन रही है या फिर बिगड़ रही है। और यही जानने के लिए सुबह सुबह आबो हवा तो आप देख ही रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच सचिन पवार जी हमारे साथ अब यहाँ पर जुड़ गए हैं और Sachin Pawar ji India pollution control association से जुड़े हुए हैं। इनके पास एयर क्वालिटी इंडेक्स नापने के लिए ये मशीन है। तो देखिए सचिन जी, PM 2.5, PM 10, PM 1 सब बताइएगा, लेकिन आम भाषा में जब हम बात करते हैं तो मुझे ये समझाइए कि मैं जहां पर खड़ी हूं कितनी बड़ी मुसीबत में हूं।
अभी जो एयर क्वालिटी हम देख पा रहे हैं ये 291 है और maximum was 476, 476। So this is already in hazardous range, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। This is basically nobody is allowed to go outside, किसी के लिए, सभी के लिए मनाही है, चाहे वो हेल्दी हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं। PM 2.5 है जो अभी हम मेजर कर रहे हैं, this is the final particle जो डायरेक्टली हमारी ब्लड स्ट्रीम में पास कर सकता है।
मतलब खून में पहुंचने वाला सबसे बारीक जो प्रदूषण का कण है उसे PM 2.5 कहा जाता है। वही PM 2.5 की रीडिंग 283 है, मतलब समझ लीजिए आपकी जान को सीधा खतरा है।
दिल्ली की आबोहवा में घुलते जहर से दिल्ली के लोग अनजान नहीं हैं, लेकिन जीना तो इसी माहौल में है। सुबह की ताजी हवा खाने निकले थे, लेकिन यहाँ तो सांसों में जहर समा रहा है। मजबूरी में मास्क लगाकर निकलना पड़ रहा है।